आपको सुनकर बहुत अच्छा लगेगा, दिल को थोड़ा सा सुकून भी मिलेगा। एक से सात अगस्त तक आपके सप्तम भाव में श्री लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो रहा है, जो कि मजबूत योग है और मजबूती से बना भी हुआ है। ध्यान से अपनी गोचर कुंडली को देखिए। बुध और शुक्र सप्तम भाव में बैठे हैं एक से सात अगस्त तक। बुध यानी कि भगवान विष्णु, शुक्र यानी कि माँ लक्ष्मी। देवगुरु बृहस्पति अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, शनि भी अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, तो ये योग मजबूत हो गया, यानी और ताकतवर हो गया। तो भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी खुद आपके कष्ट मिटाने के लिए आ रहे हैं। गुरु की अमृत तुल्य दृष्टि और शनि की शुभ दृष्टि से इस योग को पावर मिल जाएगी। और आपकी राशि के स्वामी हैं शनिदेव और आपके प्रॉफिट भाव के स्वामी हैं गुरुदेव। तो कुल मिलाकर इन सात दिनों में काफी कुछ बेहतर होने की उम्मीद है। ज्योतिष में बुध को भगवान विष्णु और शुक्र को माँ लक्ष्मी कहा गया है। आपके लिए मजेदार शुरुआत होगी अगस्त के महीने की, और मैं कहूंगा कि मजेदार शुरुआत होगी आगे आने वाले वक्त की। बुध सप्तम भाव में, शुक्र सप्तम भाव में, शुभ ग्रहों की दृष्टि, ये राजयोग बन गया। बहुत ही बलवान है आपके लिए वक्त। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए क्या कहने, हर तरीके से आपके लिए शुभ समय है। आपके जीवन में कोई परेशानी आने वाली नहीं और जो परेशानियां हैं वो जाने वाली हैं। तो पति पत्नी या पारिवारिक लोग आपके साथ होंगे। आप पर या आपके परिवार पर कोई मुसीबत नहीं आएगी। अगर आपकी पति आपकी पति पत्नी के बीच में कोई तनाव है, परिवार में कोई टेंशन है, तो उससे बचने का तरीका भी आप लोग निकाल लेंगे। पति पत्नी के रिश्तों में प्यार बढ़ेगा, प्रेम संबंध भी बढ़िया होंगे। आप जीवन साथी को कोई अच्छा गिफ्ट दे सकते हैं, जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिता सकते हैं। कुंवारे हैं तो शीघ्र सुंदर पति या पत्नी आपके जीवन में आ सकता है या आ सकती है। आप मित्रों के साथ बढ़िया व्यापार करेंगे, आपके घर मेहमान आएंगे। देखिए, मेहमान आने का मतलब ये नहीं कि खर्चा होना, यकीन मानिए मेहमान उन्हीं के घर आते हैं जिससे भगवान प्रसन्न होते हैं। तो ये एक अच्छी बात है कि आपके घर मेहमान आ रहे हैं, भगवान का आशीर्वाद मिल रहा है आपको।
आप जहां जाएंगे वहां पर करिश्मा दिखाएंगे, आप जहां जाएंगे वहां पर चमत्कार दिखाएंगे अपनी बुद्धि का, अपने ताकत का, अपने ज्ञान का। तर्क बुद्धि वाली होगी, यानी कि हर बात का जवाब आपके पास होगा। आप किसी भी चीज को छोड़ेंगे नहीं, उस चीज को पूरा करके छोड़ेंगे। आप किसी भी काम को निरीक्षण परीक्षण करने के बाद ही शुरू या उसको खत्म करेंगे। यानी बढ़िया समय है, हवा में कुछ नहीं होगा, सब कुछ सही तरीके से होगा। आपका स्वभाव बहुमुखी होगा, मिलनसार होगा। जो इंसान लोगों से मिले, जो इंसान लोगों से अच्छी तरीके से बात करे, उस इंसान की कदर करती है दुनिया। आप अपने काम को धैर्यपूर्वक करेंगे, दूसरे के काम की जानकारी भी लेंगे। महिलाओं के लिए इन, इन समय को आप भाग्यशाली समय कह सकते हैं। अगर आप पुरुष हैं तो आप अपनी पत्नी की मदद से और तरक्की करेंगे। आप श्री लक्ष्मी नारायण योग का पूरा लाभ प्राप्त करेंगे। आपके साथ सब कुछ बढ़िया होगा, आप सभी के साथ घुल मिल जाएंगे, हर जगह पर आना जाना होगा, यारी दोस्ती रिश्तेदारी होगी, देश विदेश से अच्छे संपर्क बनेंगे, आप खुले विचारों के इंसान होंगे। और सबसे मज़ेदार बात यह है कि आप बहुत कुछ नया सीख जाएंगे, बातों बातों में आपको ज्ञान मिल जाएगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी है, उच्च शिक्षा के लिए रास्ते खुलने वाले हैं, नए अच्छे स्कूल कॉलेज में एडमिशन होने वाला है। आप इस समय में कोई अपनी दुकान, नई दुकान ले सकते हैं, नया काम आगे बढ़ा सकते हैं। आप इस समय में किसी, अ, क्या कहते हैं, नए घर का टोकन मनी दे सकते हैं। बहुत कुछ बढ़िया होने वाला है। नए वाहन की बुकिंग करा सकते हैं। भगवान आपको सर्वगुण संपन्न बनाएंगे। गुरु के अमृत, गुरु की, गुरु ग्रह की अमृत तुल्य दृष्टि यानी गंगा जल जैसी पवित्र दृष्टि आपके हर काम को तेजी से सफल बनाएगी। आप पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। आपकी आमदनी बढ़िया होगी, आर्थिक पक्ष पहले से बहुत बढ़िया होगा, किस्मत का पूरा साथ मिलेगा, बिजनेस खूब फले फूलेगा, नौकरी में नई नौकरी की तलाश पूरी होगी। प्रॉपर्टी के मामलों में बढ़िया फल प्राप्त होगा। बहुत दिनों से अटक रही प्रॉपर्टी या कोई वाद विवाद खत्म होने के चांसेस हैं या समझौता हो जाएगा। बातों बातों में आप अपने मतलब की बात लोगों से निकलवा लेंगे। पूरा परिवार खुश रहेगा। आप देश विदेश में जाकर नाम और पैसा कमा सकते हैं, विदेशी स्कूल कॉलेज में पढ़ सकते हैं। हर तरफ तारीफ ही तारीफ होगी, करियर में तरक्की होगी, आपको बड़ा धन लाभ होने वाला है, शिक्षा का लाभ होने वाला है, ज्ञान भी बढ़ने वाला है। यह योग आपकी खराब आर्थिक स्थिति को सही कर देगा। कुछ कर्जों से भी मुक्ति मिल जाएगी, टेंशन से भी मुक्ति मिल जाएगी और जो घर के कलह कलेश हैं उनसे मुक्ति मिल जाएगी। और जो घर की बातें बाहर जा रही थी, लोग आपके घर को कहते हैं ना हमेशा लड़ते झगड़ते रहते हैं, अब इस घर से कोई आवाज़ नहीं आएगी, अब आवाज़ आएगी तो सिर्फ प्रेम की, मोहब्बत की। शुक्र और बुध सकारात्मक परिणाम दे रहे हैं, तो आपके लिए समय बढ़िया है। परेशानी का अब कोई आ, क्या कहते हैं, कोई कारण नहीं है कि वो आपके घर में रुके। अब परेशानी को आपके घर को छोड़कर जाना ही पड़ेगा। तो ये है लक्ष्मी नारायण योग का शुभ परिणाम। तो अब कुछ लोग कहेंगे ये सात दिन है, सात दिन में क्या होगा? अब देखिए, जो लोग आलसी हैं उनको तो सत्तर साल मिल जाए तब भी कुछ नहीं होगा। और जो लोग समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, जिनकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ा समय है। इसमें न जाने वो क्या क्या कर लें। तो एक अच्छा वक्त है, इसमें किसी नए काम की शुरुआत और कोई बुरे काम का अंत होना तय है। अब उपाय की भी बात कर लेते हैं। देखिए, लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले भगवान विष्णु को प्रसन्न करिए। भगवान विष्णु प्रसन्न है तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न है। भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? केसर का टीका लगाना चाहिए, मंदिर जाना चाहिए, पुजारी जी के आशीर्वाद लेना चाहिए। शुक्र को प्रसन्न करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? भगवान को खीर यानी माँ लक्ष्मी को खीर का प्रसाद, मखानों का प्रसाद चढ़ाएं, इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो। खुशबू इत्र का प्रयोग करें, बढ़िया इत्र या सुगंधित धूप बत्ती किसी मंदिर में, धर्म स्थान में दान करें, लक्ष्मी नारायण मंदिर में दान करें, इससे आपको लाभ होगा। अपने घर में इत्र का प्रयोग करें, खुशबू रहे। अपना क्या कहते हैं, शरीर को बहुत अच्छी तरीके से और घर को बहुत अच्छी तरीके से स्वच्छ रखें। इतने उपाय कर लें। और जो शादीशुदा हैं वो अपनी पत्नी को खुश रखें, पत्नियां पति को खुश रखें, और जो शादीशुदा नहीं है वो हर महिला को खुश रखें। इससे ज़्यादा और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए और अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराइए ताकि आपके बिगड़े हुए सितारों को हम सही कर सकें और आपको पूरा लाभ मिल सके। हरिओम, नमस्कार।